पब्लिक टीवी आपकी आवाद मुरदबाद के मजोला थाना छेतर के लांकडी फाजलपुर में उस वक्त हड़कंप मच गया जब एक फैक्टरी में ओवन पाइप फट गया हादसे में आठ लोग गंभी रूप से घायल हो गए जिनको निजी अस्पताल में भरती करा दिया गया जहां कुछ की हालत नाजुब बनी हुई है वहीं मामले पर फैक्टरी मालिक का मेडिया के सामने ये कहना कि छोटा सा हादसा है दरसल मामला मुरदबाद के मजहूला थाना छेतर का है जहां लाकडी पाजलपुर के एसी ब्रोदर्स के नाम से फैक्टरी है फैक्टरी में जब लेकर में मजदूर काम कर रहे थे तब ही अचानक ओवन हीट होने की वज़़ा से लेकर में आग लग गई आग लगने की वज़़ा से ओवन फट गया और देखते ही देखते ही चीक पुकार मच गई हादसे में वहां काम कर रहे आठ मजदूर बुरी तरह जुलत गए जिनको मुरदबाद के निज़ी अस्पताल में उपचार के लिए भरती करा दिया गया जहां उनकी हलत गंहीर बनी हुई है वहीं जब मीडिया ने फैक्टरी स्वामी से बात की तो पहले तो वो पूरी जैनकारी नहोने की बात कहकर बचने लगए पर जब पूछा गया कि कितना बड़ा हाद्सा था तो उनका कहना था कि बहुत ही चोटा हाद्सा है अब आप खुद अंदर्जा लगा सकते हैं कि फैक्टरी स्वामी कितने गंवीर हैं मजदूरों के प्रती वहीं बात करें हादसे की तो जानकारी के मताबिक बताया गया है कि ओवन पुराना हो चुका था जो काफी लंबे समय से बदलने की तियारी की जा रही थी लेकिन अभी तक बदला नहीं गया जिसके बाद साफ जाहिल हो जाता है कि मजदूरों की जान से खिलबार किया जा रहा है कि मामला था और किस वजह से आग लगी है क्या हुआ है अभी अभी आगू और किस नाम से अधिक थे इस परस कितने लोग अगल मैं सब्सक्त है कि रही दो बता जा रहा है आठ लोग हाल है विजे दो एख भार है मुझे दो ही खाबर है मुझे जानकर रही है सबागी तबलोग वज़ाइब रही है कुछ पता चला है से नाए घंग नीए लूड़ा कितना क्या कहें बहुत बठेसा होरा कि प्लोर पर पर यह बताना मुश्क्किल है कि इंसेंट हुआ गया है तो कि एक ओवन था जो ओवन ब्लास्ट भी नहीं गया सकता है लेकर जुछ से हासद हुआ है इसे कि लोग बरन हुआ है कितने लोग हैं? माइनर इंज़री पांच है और थीन इंज़री ऐसी है जो टेपीकल है किस बज़े से हैं? यह बताना मुश्किल है भी जबता कि वहाँ पर आख बुजगईद हुआ है को सी फर्म है? वह कंप्री का नाम क्या है? इसी बज़े से किस डिपार्टमेंट में है? किसे बिवाद हुए यह लेकर डिपार्टमेंट में